2019 का एक जमाना आप लोग को यादे जब हर कंपनी अपने लिए एक बैजल लेस फोन में यहाँ पर बना रही थी और फोन के अंदर चाहती थी कोई भी बैजल नहीं हो सिर्फ उसे प्रॉपर डिस्पले आपको देखने को मिले यहाँ तक कि उस जमाने में यह पॉसिबल करने के लिए पॉप अप कैमरे इंक्ल्यूड किया गया था रोटेटिंग कैमरा लगा गया यहाँ तक कि स्लाइडर कैमरा तक आपको देखने को मिला था कितने फोंस एंडर डिस्पले दिस्पले केमरा आता है एवं कि आंडर स्यासिंगा यह को दीन किल कर दिया अब आकर इसके पीछे का reason क्या हो सकता है यह पता लगाते सबसे पहले यह समझना पड़े कि under display camera इसलिए लगाया जा रहा था क्योंकि हरी company truly bezel less phone यहाँ पर बनाना चाहती थी और इसी चीज़ को achieve करने के लिए punch hole वाली चीज़ को यहाँ पर introduce किया गया था और सच बात यह कि punch hole camera ही यहाँ पर under display camera में भी होता था देकि उसके उपर display को वर एक low resolution layer होती थी यानि कि एक low pixel density का display उस particular part के उपर होता था जिसे यहाँ पर transparent किया जा सकता था यहाँ पर सही मामलों में बोला जाए translucent किया जा सकता था ताकि जो light होती वो एंडर करें display के अंदर और जो camera होता है वो आपकी proper अच्छे तरीके से selfie ले सके यानि कि selfie के लिए उन्होंने एक ऐसी जुगाट बनाई थी कि camera को display के पीछे किया उपर के display को थोड़ा सा resolution कर दिया और यहाँ पर उसे translucent बनाके display के अंदर light डालके वहाँ से आप अपनी perfect selfie है पर निखाल सकते हैं इस concept को यहाँ पर लेकर आये थे और देखा तो शुरूहात में यह concept इता जादा बेखा था कि अच्छी quality की selfies लेता ही नहीं था जबकि आज के समय में बात कीचा normal consumer की तो rear camera से जादा कई लोग selfie camera का यहाँ पर use करते हैं जिस कारण से कई सारी companies अपने selfie camera के अंदर 50 MP का sensor डाल रहे हैं better optics डाल रहे हैं better image processing कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो selfies की quality थी यहाँ पर जो आपकी under display camera से निकलती थी बहुत ही जादा media करती इवन इतना जादा hazy होता था इतना जादा blood images होती थी और light के अंदर इतना जादा diffraction हो जाता था कि quality images की बहुत ही जादा बेकार थी ऐसा लगता था कि किसी पुराने जमाने की 2 mega pixel वाले camera से हम photograph ले रहे हैं literally एक ऐसी चीज़ थी और इसको better करने के लिए AI sharp नहीं AI imaging tool का यूज किया जाता था जैसे better quality का result दिया जासे के लेकिन फिर भी आपको यूज कर दो वो बिल्कुल realistic जैसी दिखने वाली image नहीं मना सकता तो reality से match करें उसके अंदर वो कुछ ना कुछ चीज़ें हाँ पर change कर देगा तो ये तो एक concept यहाँ पर चलानी इंगा अगली चीज़ यहाँ पर यह थी कि इस चीज़ को बनाना यहाँ पर pricing उनके हाथ में आजया और उन्हें पता है कि under display camera इतना बड़ा selling point ही नहीं यह बहुत अच्छा demo दिनी वाली technology है लेकिन real world के अंदर ही इसका कोई जादा useful होता ही नहीं है even देखा तो Samsung ने भी अपने fold के अंदर कहाँ पर camera लगाया था जहाँ पर under display camera के foldable phone के अं और जो under display selfie camera होता है उसको लोग जो यूज होता है video conferencing video call वहाँ पर कर सके जहां पर थोटी मोटी ऊपर नीचे quality चल जाती है लेकिन किसको selfie से video record करना है किसी को vlog करना है photograph लेनी है selfies लेनी है वहाँ पे high quality image sensor डाल लेकि काफी जादा सरूबरत है और यही एक चीज रही जिस पर company's ने focus किया क्योंकि in the company के लिए हाँ पर main motive क्या रहता है जादा जादा पैसा बनाना और जादा पैसा तब बना सकते है कि वह वह काम करें जो user यहाँ पर demand करता है कई बार innovation को जबर जास्ती push करके भी यह company जादा successful नहीं हो सकती और एक बाह बता देना चाहतो जो बहुत ही पूरी इंडस्ट्री का कि जादा innovation करने से आप अपनी company खतम कर सकते हो बहुत एक्जामबल देखिए LG बहुत अच्छे एक्जामबल है too much innovation kill your company even यहाँ पर essential जैसी company example ले सकता हो उस जमाने में सबसे पहला notch वाला phone iPhone 10 से पहले ले आयते वह company खतम होगी यानि कि too much innovation मत करो इसको लोग अपना है अगर आप too much category के अंदर चलेगा है आपकी company हापे खतम हो सकती और आपको product हो सकता इतना innovation करने के बाद बेके ही नहीं और उपर से innovation करने में जो खरचाएगा वो भी निकलेगा नहीं इस वज़े से एक और चीज़ यहाँ पर decide करे कि यह इतना innovation की भी हम वहां पर पैसर डालते हैं जहां पर सच में requirement है लोग को बड़ी battery चाहिए वह priority है एक fast processor चाहिए 5G capability चाहिए जो fundamental चीज़े चाहिए mobile phone को बनाने में वहां पर काम करते हैं बजाए की in the end एक gimmick निकल कर आ रहा है आप समझ गया ना इस तरीके से case चल रहा था और यह भी मै तो कई साल लोग को पता चलेगा भी नहीं कि वहां पर देख रहे हैं क्योंकि बेसिकली जो डॉट रहे तो काफी जाता चोटा ओल्रेडी हापर हो चुक है और आज के समय में Android phone maker उस डॉट को ऐसा डैनमिक आलेंड के रूप में भी हापर यूज करते रहते हैं जैसे उन्ह जोजी भी अब उत्ती जादे वॉल्व नहीं हो पाई और कंपनीज ने भी इसके उपर काम करने इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उन्हें भी यहां पर कोई खास रिटन देखने को मिल नहीं रहा था वल आप खुच सोचिए कि यार इसको डाला जा रहा है टोटल जो को रिजेक्शन ही मिला जिस कारण से जब इती नीश केटेगरी यहां पर नहीं रिवॉल्यूशन कर पाई तो यहां पर कंस्यूमर इंसाइट को समझना जरूरी है और वो प्रोड़ेट्ट हैं पर निकालना ज़रूर है जो यहां पर बेके इसलिए हाईर सेल्फी कैमरा के आल पर फोकॉस किया जारा है कि से सिंव दौल सेल्फी कैमरा पर डाल दी आहाते है काहई bi Rain वे नई डिान पर फोकॉसकिया जारा और कही न त suficiente पर coch तकिया जारें जो जादा पर शहर दिया जारु कि बेकार क्वालिटी की सेलफी वीडियो के अंदर क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं आ रहे तो एक प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस चीज को यहाँ पर खतम कर दिया गया लेकिन देखते हैं आने वाला समाना क्या रहता है क्या पता कुछ ऐसी नहीं टेकलोजी आ जाए कि डिस्प्ले के पीछे ही क्यामरा रहे और आपको बहुत इच्छे क्वालिटी की सेलफी और उसके वीडियो आपको देखने को मिल जाए अगर यह टेकलोजी अगर आने वाली फीचर में कुछ एवाल्व हो जाती है तो वह भी देखेंगे लेकिन हाल फिलाल देखके ऐसा नहीं लग रहा कि अंडर डिस्प्ले सेलफी कैमरा दोबारा से हाँ पर अपनी कोई जगे ले पाएगा एवन यहार अंडर डिस्प्ले सेलफी कैमरा लोग तो पॉप उप केमरा से भी बुरा हल हुआ पॉप उप कैमरा भी खतब हो गई स्लाइडर कैमरा खतम हो गए रोटेटिंग कैमरा खतम हो गए यहां पर जितने भी movable parts होते है जातर चीजे हां पर खतब होगे दिखते है selfie camera के साथ यहां पर क्या रहता है आप लोगो क्या opinion है कि मोबाइल फोन के अंदर अगर under display selfie camera हो गया तो आप उसके उपर जाना पसंद करोगे या फिर किसी एक ऐसे phone के बंच आपको बहुत ही high quality की selfies दिखाना शुरू करे या फिर आप लोग को आज selfies में कोई interest नहीं है जो भी आपका answer है नीजे comment बताईए वीडियो में कुछ नया सीख है कुछ जा रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब करें थेंक्यों बने रहे हैं नीख लिए वीडियो के अंदर गुट बाई